Hello, good morning dear students. Standard second, subject EVS, lesson number fifth, lesson का नेम My Sweet Home, मेरा प्यारा घर। Today is topic lesson read part two. Part one हमने पिछली क्लास में कर लिया। Page number twenty six. Areas around the poles, जो एरिया है उसके चारों ओर जो ध्रुव है, आर कवर्ड विद स्नो, वो किससे ढका हुआ है? स्नो मीन्स बर्फ से। थ्रू आउट द ईयर, साल भर में बर्फ से ढका हुआ होता है। People living here built igloos, houses of snow. जो मनुष्य है जो यहाँ रहते हैं वो किसका निर्माण करते हैं? इग्लूज, इग्लूज का। Inuits live in igloos. Inuits है वो कहाँ रहते हैं? इग्लू के अंदर रहते हैं। इस प्रकार का होता है ये घर igloo. People who keep on moving from one place to another carry foldable houses called tents. जो पीपल है, जो लोग है, मूविंग मीन्स गति करते हैं, इधर उधर जाते हैं, from one place to another, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। कैरी फोल्डेबल मीन्स मुड़े हुए, हाउसेज कॉल्ड टेंट्स, मुड़े हुए इनके घर होते हैं ऐसे, उन्हें क्या बोला जाता है? टेंट्स बोला जाता है। A house that move on wheels is called caravans. जो घर है मूव करते हैं, गति करते हैं, व्हील्स पहियों के ऊपर गति करते हैं, उन्हें क्या बोला जाता है? कारावेन। देखो ऐसे ही पहियों के ऊपर गति करते हैं। A house that floats on water is called house boat. जो हाउस है, जो घर जो इसके पानी के ऊपर जो फ्लोट्स होते हैं, ये इन्हें क्या बोला जाता है? हाउस बोट, हाउस बोट बोला जाता है। People living in areas where it rains heavily make houses on stilts. जो पीपल है, जो मनुष्य है, वेयर is rain, जो बारिश, जो बहुत ज्यादा बारिश आती है वहां रहते हैं, वो किस कौन से घर का निर्माण करते हैं? स्टील से बने हुए घर का निर्माण करते हैं। टाइप्स ऑफ हाउसेज, घर के प्रकार। There are mainly two types of houses, घर के दो प्रकार हैं, कच्चा हाउसेज एंड पक्का हाउसेज, कच्चा घर और पक्का घर। कच्चा और टेम्परेरी हाउसेज, हम कच्चा हाउसेज के बारे में यहाँ पढ़ रहे हैं। कच्चा houses are made of mud, mud means होता है कीचड़, बम्बू मीन्स होता है बांस, एंड स्ट्रा मीन्स घास फूस से बना कच्चा घर है वो किस किस से बना होता है? कीचड़ से, बांस से और घास फूस से बना होता है। Such houses are mainly found in villages. ये इस प्रकार के घर है वो कहाँ मिल, फाउंड मीन्स पाना, कहाँ मिलते हैं? विलेजेस, गांव के अंदर। These are weak houses, weak means कमजोर, ये घर है वो क्या होते हैं? कमजोर होते हैं। आज हम इतना ही करेंगे। Thanks, have a nice day.